Hello everyone, मेरा नाम है राजेश और आप सभी लोग का मेरे YouTube चैनल Stockfinder में एक बार फिर से सवगत है उमीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो मैं आज बात करने जा रहा हूँ Long Term Investment की So Long Term में आजकल लोग ऐसा सोचते हैं कि जो उनका पैसा है वो उन्होंने एक बार डाल दिया बल्क में पैसा डाल दिया और सोचते हैं कि पांस साल दस साल के लिए जो उनका investment है उसको वो ऐसे ही छोड़ देते हैं आप investment कर रहे हैं अपना जो पैसा है जो मेहनत से अर्ण किया हुआ पैसा है उसको बिल्कुल भी आप बिना analysis के बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत करिये इन्वेस्ट करना है और उसको long term के लिए इन्वेस्ट करना है तो जो स्टॉक है दोस्तों उसके सारी सभी तरह के जो fundamental है वो देखिए कि इस प्रकार की जो company है company का business model क्या है और company किस तरीके से आगे future में किस प्रकार से growth रहने वाला है company का यह सब बहुत important चीज़े हो जाती है दोस्तों जब हम अपना जो पैसा है वो long term के लिए investment में डालते हैं तो important बात यह है दोस्तों कि लोग पैसा डाल के फिर सोचते हैं कि मैं 5-10 साल के लिए मैं बस पैसा डाल दूँ और भूल जाओ और जब मैं 5-10 साल बात देखो तो उसका 4-5 तरीके से return बन जाए तो इस तरीके से जो दोस्तों आपका जो stock market है वो इस तरीके से बिलकुल भी काम नहीं करता है आपको regularly जो उसके quarterly results है उसे track करते रहना चाहिए ताकि जो आपके जो stocks हैं उसमें जिसमें आपने की holding है वो उसमें क्या update आ रहा है उसके जो company के result है company की performance है वो किस प्रकार से च stop loss, stop loss को जरूर follow करें दोस्तों ताकि जो आपका पैसा है वो जो आपका loss है वो limited जाए क्योंकि होता क्या है कुछ-कुछ stocks में जैसे कुछ bad news आ गई या एक quarter दो quarter खराब आ गया तो वो stock में downfall जो होता है वो काफी लंबा चल सकता है और इसी वज़े से आप जो quality stock में अगर क्या है